आज का टॉपिक होगा आपका dynamic routing. ओके, ठीक है। अब dynamic routing को पढ़ने से पहले आपको एक चीज पता होनी चाहिए। Okay, A S number. Okay, इसकी फुल फॉर्म होती है ऑटोनोमस सिस्टम नंबर। ओके, अभी मैं आपको dynamic routing पूरा इन डिटेल आपको बताने वाला हूँ। dynamic routing होती क्या है ना, उसमें कौन कौन से आपके प्रोटोकॉल होते हैं, सब कुछ बताया जाएगा। बट उससे पहले आपको क्या पता होना चाहिए कि ए एस नंबर क्या होता है। ओके, then उसके बाद आप क्या कर पाओगे, आप अच्छे से रिलेट कर पाओगे चीजों को। ओके, dynamic routing के टाइप्स को तो अभी आ, आपको आगे बताया जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको इसका डेफिनेशन बताता हूँ, ए एस नंबर होता क्या है। ओके, तो अगर मैं इसके डेफिनेशन की बात करूं, आप कह सकते हो it represents the collection of devices within a single domain, domain बोल दो या फिर सिंगल ऑर्गेनाइजेशन आप कह सकते हो। ठीक है, डोमेन का क्या मतलब होता है, एक एरिया है ना, समझ सकते हो, या फिर एक कंपनी, एक ऑर्गेनाइजेशन। ओके, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल लाइक अगर मैं बात करूं कि सपोज मेरी कोई कंपनी है, ओके, लाइक नोकिया कंपनी लिया, ओके, मान लो एक नोकिया कंपनी है, तो नोकिया कंपनी का उसको एक ए एस नंबर मिला होगा। ठीक है, अभी मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ। तो अब नोकिया कंपनी के अंदर जो जो डिवाइसेस जितने भी आपके राउटर है, उनका जो नेटवर्क है, ठीक है, तो वो सारा का सारा क्या बोला जाएगा उसको, वो सारा का सारा एक ऑटोनोमस सिस्टम बोला जाएगा। ठीक है, एक डोमेन के अंदर है, समझ रहे हो। तो हर एक डिवाइस को क्या मिला होगा, मतलब नोकिया कंपनी को क्या मिला होगा, एक ए एस नंबर आपको मिला होगा। क्लियर है। तो ए एस नंबर क्या रिप्रेजेंट करता है, आपकी जो नेटवर्क के अंदर आपके डिवाइसेस है, collection of devices within a single organisation बोल दो या फिर आप सिंगल डोमेन कह सकते हो। ओके, फॉर एग्जांपल एक डोमेन का मतलब क्या है कि यहाँ पे मेरा एक ई I G R P protocol चल रहा है। ओके, कौन सा protocol, E I G R P protocol. तो ई I G R P protocol के अंदर भी आप क्या कर सकते हो, डिवाइसेस को आप ए एस नंबर आप असाइन कर सकते हो। ठीक है, तो एक ए एस नंबर मतलब आपका एक ई I G R P का आपका इंस्टांस चल रहा है। ओके, इंस्टांस बोल दो या फिर आप कह सकते हो एक ई I G R P आपका प्रोटोकॉल चल रहा है। ओके, अब ऐसा भी हो सकता है कि लाइक ई I G R P यहाँ पे बोला E I G R P A S number ten और E I G R P ए एस नंबर ट्वेंटी, है ना, दो डिफरेंट ए एस हो गए ना अब आपके इसमें। तो ये तो ई I G R P कौन से ए एस के लिए आपका ट्वेंटी के लिए है, यहाँ पे ई I G R P चल रहा था किसके लिए, टेन के लिए चल रहा था। That means ये आपके क्या हो गए, दो डिफरेंट डोमेन हो गए। क्लियर हुआ? ओके, तो आपका जो ए एस नंबर क्या रिप्रेजेंट करता है, it represents collection of devices within a single domain. Okay, अब ये कौन सा डोमेन आपका, एक ई I G R P का डोमेन था। ओके, सिमिलर यहाँ पे ये आपका कौन सा डोमेन है, ये आप कह सकते हो ये आपका एक कंपनी का, एक ऑर्गेनाइजेशन का आपका एक डोमेन है। ओके, तो इसमें थोड़ा और आपको इन डिटेल बता देता हूँ होता क्या है A S number. It is sixteen bit value. कितनी बिट वैल्यू होती है ये? सिक्सटीन बिट वैल्यू होती है and represented in decimal format. कौन से फॉर्मेट में रिप्रेजेंट किया जाता है इसको? डेसिमल फॉर्मेट के अंदर रिप्रेजेंट किया जाता है। ओके, तो सिक्सटीन बिट वैल्यू है, that means two raise power sixteen होता है। ओके, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कितने नंबर हो गए इसके, आप कह सकते हो ए एस नंबर रेंज, अगर मैं रेंज की बात करूँ ना तो टू रेस पावर सिक्सटीन कितना होता है, जीरो से लेके six five five three five तक। ओके, ठीक है, अब एक चीज और बता देता हूं आपको, पहले ए एस क्या होता था आपका सिक्सटीन बिट का होता था। ओके, पहले होता था आपका सिक्सटीन बिट का, बट आजकल जो ए एस नंबर है ना आपका दोनों यूज होता है, सिक्सटीन बिट भी यूज होती है प्लस थर्टी टू बिट भी यूज होता है। ओके, क्लियर है? बट वो नॉर्मली आगे आपको पता चलेगा थर्टी टू बिट कहाँ पे यूज होता है। ओके, ठीक है, जब आप बी जी पी वगैरह पढ़ोगे। डाउट किसी को? तो ए एस नंबर की क्या रेंज होती है आपकी, बताइए।
जीरो से पैंसठ पाँच
हाँ जी, एंड जीरो is reserved, ये आपका क्या होता है, जीरो आपका रिजर्व्ड रहता है। सो, आप कौन कौन सी आप रेंज यूज कर सकते हो, वन से लेके six five five three five तक आप यूज कर सकते हो। ठीक है, ये आपकी ए एस नंबर की आपकी रेंज कह सकते हो आप। ओके, पोर्ट नंबर भी आपका इसी रेंज के अंदर होता है। ओके, बट पोर्ट नंबर आपका अलग होता है, ए एस नंबर आपका अलग होता है। ओके, क्लियर है?
बोलो। हाँ जी। एंड अब एक चीज और है, अभी जैसे मैंने आपको बताया था कि मान लो एक यहाँ पे ई I G R P का ई I G R P domain में ए एस नंबर टेन चल रहा था, ओके, एक यहाँ पे एक और ई I G R P domain चल रहा है, suppose A S number eleven चल रहा है, ओके, ट्वेंटी ना लो आप इलेवन ले लो, ओके, इधर टेन है इधर इलेवन है। तो मैंने क्या बोला था, ये दोनों क्या हो गए अब डिफरेंट डोमेन हो गए, राइट। क्यों? क्योंकि ये दो डिफरेंट क्या है, डिफरेंट ए एस नंबर है, राइट। तो अब बाय डिफॉल्ट क्या होता है, by default two different A S, two different A S can not communicate. अब ये कौन सा था आपका, ई I G R P ten था, ये आपका इलेवन था, मतलब दो डिफरेंट ए एस हो गए ना। तो बाय डिफॉल्ट ये आपस में कम्युनिकेट नहीं करेंगे, कर सकते हैं कम्युनिकेट, ओके, पॉसिबिलिटी है, आप करवा सकते हो, बट बाय डिफॉल्ट वो आपस में कम्युनिकेट नहीं करेगा। मान लो सपोज करो एक राउटर था ए एस नंबर टेन का और ये इधर है एक राउटर आपका ए एस नंबर आपका मतलब ई I G R P का इलेवन नंबर ए एस है ना, तो बाय डिफॉल्ट अगर मैं आपको इसको पिंग करूं यहां से लेके इस राउटर को, वो कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा। क्लियर है? बोलो। तो उसके लिए अपने क्या करना पड़ेगा, उसमें आगे फिर आपकी कुछ चीजें होती है, आपको कॉन्फ़िगर करनी पड़ती है। किसी को डाउट अभी तक? बोलो।
No sir.
तो ये होता आपका ए एस नंबर के बारे में मैंने आपको बताया, ए एस नंबर आपका होता क्या है। क्लियर है? तो I hope समझ आ गया होगा ए एस नंबर आपका क्या होता है, राइट। मान लो ये एक मेरा राउटर था, अभी मैंने आपको बताया ना, ये एक और राउटर है, ओके। तो यहाँ पे ए एस क्या चल रहा है, ए एस नंबर टेन चल रहा है, यहाँ पे ए एस नंबर क्या चल रहा है, टेन चल रहा है। अब दोनों क्या है, सेम ए एस है ना, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट सेम ए एस के अंदर है दोनों के दोनों, तो मतलब वो आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, राइट। मैंने ये तो चीज बताई, बाय डिफॉल्ट दो डिफरेंट ए एस को नहीं कर सकते, राइट। सपोज करो अगर ए एस नंबर टेन यहाँ पे है और ये किस, किसका मेंबर था, ए एस नंबर इलेवन का मेंबर था, इस केस में यह कम्युनिकेट नहीं कर पाते, राइट। तो ये तो बताया आपको, बोलो। तो आपको क्या करना पड़ता है, राउटर के ऊपर ए एस नंबर डिफाइन करना पड़ता है जब आप routing करते हो। क्लियर है? और कुछ कुछ routing प्रोटोकॉल होते हैं, लाइक फॉर एग्जांपल मैं बात करूं जैसे आपका ई एच आर पी हो गया या फिर आपका बी जी पी हो गया, तो इन केसेस में आप क्या यूज करते हो, आप ए एस नंबर आप यूज करते हो। ए एस नंबर के थ्रू आप क्या करते हो, आप नेटवर्क को आप डिफ्रेंशिएट करवाते हो, आप अपना एक एरिया डिफाइन करवाते हो कि ये एक मेरा ये एक मेरा एक डोमेन है, ये वाले राउटर का एक अलग डोमेन है। किसके थ्रू आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हो, ए एस नंबर के थ्रू आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हो। क्लियर है?
चलो फिर अब अपने बात करते हैं dynamic routing क्या होती है आपकी। ओके, तो dynamic routing मैंने आपको बताया हुआ है, routing which is performed automatically, है ना। इसमें क्या होता है, जो राउट्स होते हैं, ये इतनी चीज तो आपको बताई हुई है ना कि सपोज अब इस राउट इस राउटर की routing टेबल में क्या होगा, इसके कनेक्टेड राउट्स होंगे ना, एक ये वाला और एक ये वाला, मतलब दस और बारह के बारे में इसको पता होगा। सपोज यहाँ पे दस का नेटवर्क चल रहा है, यहाँ पे बारह का नेटवर्क चल रहा है, यहाँ पे ट्वेंटी का था, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री का है और यहाँ पे आपका थर्टी का नेटवर्क है, राइट। तो अब इसको दस और बारह के बारे में पता है, क्यों? क्योंकि वो आपके कनेक्टेड नेटवर्क्स हैं, राइट। बट इसको ट्वेंटी के बारे में नहीं पता, ट्वेंटी थ्री के बारे में नहीं पता, थर्टी के बारे में नहीं पता, और इसको routing टेबल है, ये क्या है आपकी R I B routing table, right. तो इसको कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पे अब आप क्या यूज करते हो, यहाँ पे आप dynamic routing कुछ आपके प्रोटोकॉल्स होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं आपके प्रोटोकॉल्स, dynamic routing प्रोटोकॉल्स बोला जाता है। तो आप क्या करते हो, राउटर्स पे प्रोटोकॉल आप कॉन्फ़िगर कर दिया, ठीक है। क्या कॉन्फ़िगर किया? Routing प्रोटोकॉल कॉन्फ़िगर किया। बट आपने अभी यहाँ पे ये नहीं बताया कि इसको ये नहीं बताया कि आपका ट्वेंटी का नेटवर्क काम पे है, थर्टी का काम पे है। नॉर्मली आप बताते हो ना Static Routing में, राइट। बट यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, सिंपल routing प्रोटोकॉल कॉन्फ़िगर किया। अब routing प्रोटोकॉल क्या करता है, वो ऑटोमेटिक ये जो राउट्स है ना, इन राउट्स की इंफॉर्मेशन आपस में ऑटोमेटिक एक्सचेंज करता है। कौन? These protocols, okay. तो वो ऑटोमेटिक कर रहा है, राइट। तो इसलिए इसको क्या बोलते हो आप, dynamic routing बोला जाता है। क्लियर है? तो इनको ऑटोमेटिक इसको पता चल जाएगा कि सपोज ट्वेंटी का नेटवर्क मैं मतलब किसके थ्रू, ओ एस पी एफ के थ्रू मैं जा सकता हूँ, ओ, ओ मतलब ओ एस पी एफ के थ्रू जा सकता हूँ। ऐसे थर्टी का नेटवर्क मैं ओ एस पी एफ के थ्रू जा सकता हूँ, और मतलब वाया वाया are to जा सकता हूँ, ऐसे करके। तो सब कुछ इन्फॉर्मेशन होगी इसके पास में। क्लियर है? तो कैसे पता चल रहा है उसको? routing प्रोटोकॉल के थ्रू, dynamic routing के थ्रू, राइट। बोलो,
No sir.
समझ आया अभी जितना बोला?
जी।
चलो अब अपने बात करते हैं dynamic routing की। अगर मैं बात करूं, नॉर्मली ये आपकी दो टाइप की होती है। पहली होती है आपकी इंटीरियर routing, एक होती है आपकी एक्सटीरियर routing. ओके, तो इंटीरियर routing कौन सी होती है आपकी? Routing which is performed within same A S, same A S number, okay, called as interior routing. Okay, और एक्सटीरियर routing क्या होती है आपकी?
Routing which is performed between between two different A S number called as exterior routing। Okay, बोलो किसी को डाउट है? अभी मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, इंटीरियर routing क्या होती है आपकी? इंटीरियर routing का मतलब है कि सपोज करो मेरे पास दो राउटर थे और यहाँ पे कौन सा एस चल रहा है, इस राउटर पे एस नंबर टेन चल रहा है और यहाँ पे भी क्या चल रहा है, एस नंबर टेन चल रहा है। तो इसको क्या बोलते हो आप? इसी को बोला जाता है आपका इंटीरियर routing. ओके, क्लियर है? और अगर मान लो एक राउटर है यहाँ पे, यहाँ पे एस नंबर चल रहा है मेरा टेन और यहाँ पे एक और राउटर है, यहाँ पे एस नंबर चल रहा है मेरा एस नंबर इलेवन। ओके, तो इस केस में क्या होगा, इसको क्या बोलोगे आप? इसको बोलोगे आप एक्सटीरियर routing. क्लियर है? बोलो। इसलिए मैंने आपको पहले एस नंबर के बारे में बताया। ओके, समझ आया? अब इसका मतलब क्या है? अब एस नंबर का आपको बताया हुआ है, मान लो ये क्या है, एक मेरी नोकिया कंपनी है, राइट? कौन सी कंपनी है? सपोज नोकिया कंपनी है। ओके, तो नोकिया कंपनी के अंदर सपोज करो मल्टीपल राउटर थे। ओके, तो यहाँ पे क्या चल रहा है, एक एस चल रहा था, एस नंबर टेन चल रहा था सभी डिवाइसेस पे। तो यहाँ पे आप कौन सा routing यूज करोगे बताइए? इन राउटर्स पे नेटवर्क्स को एक्सचेंज करने के लिए, राउट्स को एक्सचेंज करने के लिए कौन सा routing यूज करोगे? इन, इनके बिटवीन these routers आप यूज करोगे इंटीरियर routing, राइट? क्यों? क्योंकि आपका सारे के सारे पे क्या चल रहा है, सभी राउटर पे एस नंबर टेन चल रहा है। ओके, सिमिलर अब यहाँ पे क्या होगा, सपोज करो यहाँ पे एक और मेरी कंपनी थी, सपोज करो यहाँ पे नोकिया है और यहाँ पे cisco कंपनी है। ओके, तो cisco में मेरे सपोज मल्टीपल राउटर्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पे भी आप सपोज करो यहाँ पे एस नंबर क्या चल रहा है मेरा, सपोज करो एस नंबर है मेरा ट्वेंटी। ओके, तो यहाँ पे क्या होगा, अब सभी राउटर भी क्या है, सेम एस है ना, तो यहाँ पे भी विद इन these router आप क्या कर रहे हो, आप routing कर रहे हो, तो यहाँ पे आप क्या यूज करोगे, मतलब सभी राउटर पे क्या चल रहा है, एस नंबर ट्वेंटी चल रहा है, तो इसको क्या बोलोगे आप, इंटीरियर routing, राइट? बताइए बट अब नॉर्मली ऐसा भी तो होता है ना कि आपको क्या करना पड़ता है, आपको ये वाली कंपनी से इधर cisco में आपको कम्युनिकेट करना पड़ता है, राइट, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब यहाँ पे तो क्या चल रहा था, इस राउटर पे एस नंबर टेन चल रहा था। अब यहाँ पे इस राउटर कौन सा एस चल रहा था, एस नंबर ट्वेंटी चल रहा था। तो अब इसको क्या बोलोगे आप, बोलो, इसको आप बोलोगे एक्सटीरियर routing. फंडा क्लियर हुआ? अब अच्छे से क्लियर हो गया होगा ना आपको, ये तो आपको सभी को पता चल गया होगा। इंटीरियर routing आप विद इन एएस नंबर आप यूज कर रहे हो और एक्सटीरियर routing आप डिफरेंट इसमें यूज करोगे। ओके, तो अभी आपको जब मैं और आगे डिटेल में पढ़ाने वाला हूँ ना तो आपको वो उसके बारे में पता चल जाएगा। क्लियर है? तो चलो एक दो चीजें और आपको बतानी है। अब आपको एक चीज बताई हुई है कि dynamic routing कौन करवाते हैं, आपके आपके कुछ प्रोटोकॉल्स होते हैं, राइट। ये तो बताया था आपको थोड़ी देर पहले, कौन करवाता है आपके dynamic routing, आपके dynamic routing प्रोटोकॉल्स बोला जाता है। ओके, तो the protocols which are used to perform interior routing are called as <coughs> interior gateway protocols. Okay, इनको I G P बोला जाता है। ठीक है, मैंने क्या बोला, आप dynamic routing आपकी करवाते हैं, आपके प्रोटोकॉल्स होते हैं। ओके, कौन कौन से होते हैं वो आगे आपको बताया जाएगा। बट मैंने यहाँ पे क्या बोला कि जहां पे इंटीरियर routing आप यूज कर रहे हो, ठीक है, तो उन प्रोटोकॉल्स को आप क्या बोलते हो, इंटीरियर गेटवे प्रोटोकॉल बोला जाता है। ओके, हाँ जी, तो क्या बोला जाता है, इंटीरियर गेटवे प्रोटोकॉल बोला जाता है उनको जो आपकी इंटीरियर की routing आपकी करवा रहा है। ठीक है, similar the protocols which are used to perform exterior routing are called as Exterior gateway protocol. Okay, और इसको क्या बोला जाता है, आप ई जी पी आप कह सकते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पे दो डिफरेंट ए एस के बीच में जो आपके प्रोटोकॉल होगा उसको क्या बोला जाएगा, ई जी पी। और जहाँ पे सेम ए एस के अंदर आप जो routing कर रहे थे उसको क्या बोला जाता है, आई जी पी। क्लियर है, बताइए। तो अभी तक मैंने क्या बताया, जो dynamic routing प्रोटोकॉल्स होते हैं वो आपके दो टाइप के होते हैं, है ना। एक होता है आपका आई जी पी, दूसरा होता है आपका ई जी पी। आई जी पी मतलब
Internal
interior, interior ना कि internal gateway protocol,
external.
exterior gateway protocol. Clear है? अब इनका डिफरेंस आपको पता चल गया होगा। आई जी पी मतलब सेम ए एस के अंदर आपकी करवाएगा routing, ई जी पी मतलब दो डिफरेंट ए एस के अंदर आपकी क्या करवाएगा, आपकी routing परफॉर्म करवाएगा। बताइए किसी को डाउट है? <clears throat> बोलो। ओके, तो अगर मैं अब अब अपने बात करने वाले हैं, पहले आई जी पी के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके बाद में ई जी पी के बारे में। ओके, क्लियर है? सो चलो फिर, अगर मैं आई जी पी की बात करूं, ये आपका फर्दर तीन टाइप का होता है। ओके, फर्स्ट आपका डिस्टेंस वेक्टर routing protocol, दूसरा होता है आपका link state routing protocol, okay, and तीसरा होता है आपका हाइब्रिड बोल दो, ठीक है, हाइब्रिड वो कह सकते हो क्योंकि ये इनका दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। ओके, और आप कह सकते हो advanced distance vector routing protocol. Clear है? बोलो। ओके, तो अब आई जी पी में आपके कौन कौन से प्रोटोकॉल होते हैं, अगर मैं बात बताऊं, अगर मैं बात करूं यहाँ पे डिस्टेंस वेक्टर की, ओके, इसमें आपका आता है, तो इस डिस्टेंस वेक्टर में आपका आता है R I P. R I P मतलब दूसरे वाला आर I P मत समझ लेना आप, है ना। हाँ जी, routing information protocol, ठीक है। ऐसे एक और होता है आपका डिस्टेंस वेक्टर में, कौन सा होता है आपका? आई जी आर पी, ठीक है। तो आई जी आर पी का मतलब होता है इंटीरियर गेटवे routing protocol, ठीक है। बताइए किसी को डाउट अभी तक बोला जो? ठीक है, चलो अब इसमें कौन कौन से होता है आपके लिंक स्टेट कौन कौन सा होता है, ठीक है। हम लिंक स्टेट की बात करूं, आपका इसमें आता है एक तो आपका नाम सुना होगा आपने <clears throat> I S I S का, ठीक है, बहुत पुराना प्रोटोकॉल था, ओके, बट आजकल यूज नहीं होता है, ओके। नॉर्मली कौन सा होता है आपका लिंक स्टेट में आपका? O S P F, okay. O S P F की फुल फॉर्म क्या है आपकी? Open shortest path first, okay. Similar आपका जो हाइब्रिड है, या फिर आप कह सकते हो कौन सा advance distance vector routing protocol, okay, इसमें कौन सा होता है आपका? ई आई जी आर पी, ठीक है। तो ई आई जी आर पी की फुल फॉर्म क्या होती है आपकी? Enhanced interior gateway routing protocol, okay, clear है। तो अब ये सारे के सारे कौन से प्रोटोकॉल है ये आपके? अभी तक मैंने क्या बताया, एक तो रिप बताया, आई जी आर पी बताया, I S I S, O S P F और ई आई जी आर पी, पांच प्रोटोकॉल आपके बताए सारे। ये सारे सारे क्या है आपके? आई जी पी प्रोटोकॉल है। आई जी पी मींस कहां पे यूज होगा आपका?
S to S.
With in with in same A S है ना। अब पता चल गया ई आई जी आर पी कहां पे यूज होना है आपका, ओ एस पी एफ कहां पे यूज करोगे, जहां मतलब विद इन एक ए एस के अंदर, मतलब एक कंपनी के अंदर है ना, जो आपके नेटवर्क है वहां पे आप क्या यूज करोगे, आप आई जी पी प्रोटोकॉल, या आप रिप यूज कर लो, ओ एस पी एफ यूज कर लो, ई आई जी आर पी use कर लो, समझ गए? किसी को डाउट?
No sir.
हाँ जी। तो पहले मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ, ई जी पी जो आपका रहता है, ओके, उसके बारे में बता देता हूँ, फिर बाद में डिस्टेंस वेक्टर क्या होता है, लिंक स्टेट क्या होता है, हाइब्रिड क्या होता है ना, इनके बारे में इन डिटेल अपने डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर है?
ओके, मैं आपको बताने वाला हूँ ना डिस्टेंस वेक्टर क्या होता है आपका, लिंक स्टेट आपका क्या होता है, हाइब्रिड क्या होता है ना, तब आपको पता चल जाएगा आपका कौन सा प्रोटोकॉल आपका ज़्यादा बेटर रहता है। ओके, बाकी इन फ्यूचर आप ई I G R P के बारे में आप पढ़ोगे, है ना, सी सी एन पी वगैरह करोगे, ओ एस पी एफ के बारे में तो थोड़ा बेसिक अभी आप पढ़ लोगे, but in future in detail आप पढ़ने वाले हो, राइट। तो आपको उस टाइम पे ज़्यादा अच्छे से क्लैरिटी हो जाएगी कि कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है, और मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा आइडिया दे दूंगा। क्लियर है? हाँ जी। तो पहले मैं आपको थोड़ा सा ई जी पी के बारे में बता देता हूँ, ओके, एंड then फिर अपने डिस्कस करेंगे डिस्टेंस वेक्टर क्या होता है, लिंक स्टेट क्या होता है, हाइब्रिड क्या होता है। क्लियर है? बोलो।
Yes sir.
तो चलो फिर अगर मैं ई जी पी की बात करूं, इसमें आपका एक प्रोटोकॉल होता है, एक होता है पाथ वेक्टर routing protocol. कौन सा होता है? Path vector routing protocol. और इसके अंदर आपका कौन सा आता है? आपका B G P, border gateway protocol. Clear है? तो अब ई जी पी का मतलब दो डिफरेंट एएस है ना, एएस टेन है, ये राउटर किसका मेंबर था? एएस डिफरेंट एएस का था। तो यहाँ पे आप क्या यूज करोगे? B G P. तो अब इस सिनेरियो में जहाँ पे दो कंपनीज आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो यहाँ पे कौन सा प्रोटोकॉल चलेगा आपका? बी जी पी चलेगा, राइट। और यहाँ पे इंटरनली कौन सा चलेगा? सपोज करो आप यहाँ पे ओ एस पी एफ यूज कर रहे हो, ओ एस पी एफ यूज कर रहा है, और ये सपोज करो यहाँ पे अपना ई I G R P use कर रहा हो, क्या पता, है ना, या फिर हो सकता है ये ओ एस पी एफ use कर रहा हो, राइट। तो तो डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी वो कौन सा प्रोटोकॉल यूज कर रही है, बट नॉर्मली आपका ओ एस पी एफ आपका ज़्यादा यूज होता है, और क्यों होता है आपको अभी पता चल जाएगा। क्लियर है? डाउट क्लियर हो गया जिसको डाउट था कि कहाँ पे कौन सा यूज होगा?
सर एक चीज, अगर बीजी।